आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही टेस्टी सोया चंक्स की सब्ज़ी लेके आई हूँ। ये सोया चंक्स की सब्ज़ी बिना टमाटर की बनी हुई है कि बहुत ही टेस्टी बन के रेडी होगी। इसके लिए आप 200 ग्राम सोया चंक्स लें और उसमें बिल्कुल बॉयल वाटर डालें और अच्छे से इसे पानी में सोक करने के लिए 10 मिनट रख दें। 10 मिनट पानी में अच्छे से सोक हो जाएगी आपका सोया चंक्स, तब इसे दो तीन पानी में अच्छे से धो लें और उसके बाद पानी निचोड़ के आप एक प्लेट में से ले लें। देखिए बिल्कुल सॉफ्ट हो गई है। आधी कटोरी आप बिल्कुल फ्रेश दही इसमें ऐड करें। दही बिल्कुल खट्टी नहीं होनी चाहिए। इसके लिए मैंने एक बड़ा साइज़ का शिमला मिर्च और दो बड़े साइज़ के मैंने प्याज लिया था, जिसे चार टुकड़ों में करके उसके हर कली को खोल दिया है। शिमला मिर्च और प्याज को भी मैं सोया चंक्स में मिक्स कर दूँगी। उसके बाद मैं एक चम्मच अदरक का पेस्ट और एक चम्मच लहसुन का पेस्ट डालूँगी, छोटे चम्मच। बिल्कुल थोड़ी सी मैं इसमें हल्दी पाउडर डालूँगी। एक चम्मच मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर डालूँगी। एक चम्मच मैं इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालूँगी। एक बड़े चम्मच मैं इसमें धनिया पाउडर डालूँगी। आधी छोटी चम्मच मैं इसमें जीरा पाउडर डालूँगी। एक चम्मच मैं इसमें कसूरी मेथी डालूँगी। टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं इसमें नमक डालूँगी। नमक डालने के बाद बिल्कुल थोड़ी सी आप इसमें गरम मसाला डालें और इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर दें। दही के साथ सारे मसाले और सोया चंक्स को अच्छे से मिक्स कर देने के बाद इसे 10 से 15 मिनट के लिए एक साइड में रख दें और इसे अच्छे से मैरिनेट होने दें। बाकी कुछ मैंने ड्राई मसाले लिए, जैसे दो बे लीव्स लिए, छः सात लौंग लिए, मैंने एक सूखी मिर्च ली है, दो हरी इलायची ली है, एक काली इलायची ली है, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा लिया है, थोड़ा सा मैं इसमें गोटा जीरा लिया इधर मैं दो बड़े चम्मच ऑयल लूँगी प्रेशर कुकर में और सारे खड़े मसाले इसमें डाल दूँगी। सारे खड़े मसाले जब हमारे चटक जाएँगे तब मैं इसमें जो सोया चिंक चंक्स मैंने मैरिनेट करके रखा था उसे मैं इसमें डाल दूँगी। अच्छे से सारी चीज़ों को इसमें डालने के बाद दो मिनट में इसे चला लूँगी। सोया चंक्स को जिस बर्तन में मैंने मैरिनेट किया था उसमें मैं बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालूँगी, लगभग दो चम्मच, जिससे कि मसाले जो उसमें लगे हैं वो इसमें आ जाए। और उसके बाद मैं इसमें दो हरी मिर्च बीच से चीरा लगा के डाल दूँगी। हरी मिर्च बहुत तीखी नहीं है, इसलिए मैंने दो लिया है। यदि आपकी तीखी हो तो आप एक ही इसमें ऐड करें। और उसके बाद आप अच्छे से दो मिनट इसे चलाते हुए भून लें। जब सोया चंक्स अच्छे से भुन जाएँगे तो प्याज जो है वो अपना काफ़ी पानी छोड़ देगा। उसी पानी से ये सब्ज़ी बन के आपकी रेडी हो जाएगी। देखिए प्याज ने काफ़ी पानी छोड़ दिया है। अब मैं इसके ढक्कन लगा दूँगी। ढक्कन लगाने के बाद कुकर को बिल्कुल मीडियम हीट पे रख के एक विसल आने तक पका लें। जब ये सब्ज़ी आपकी पक जाएगी और कुकर हमारा ठंडा हो जाएगा, तब ढक्कन खोल के आप इस तरह से चेक कर लें कि आपकी सब्ज़ी बनी है या नहीं। हमारी सब्ज़ी बहुत अच्छी बन के रेडी हो गई है। इसे बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं थी। और इसके बाद देखिए ये बिल्कुल अच्छे से पक गई है हमारी सब्ज़ी। तब मैं इसमें दो चम्मच टमाटो केचप डालूँगी और उसे मिक्स कर दूँगी इसके साथ। आप यदि टमाटो केचप नहीं खाना चाहें और आप इसे स्किप करना चाहें तो आप आराम से इसे स्किप कर सकती है। इसकी जगह पे आप एक छोटा चम्मच चीनी डालें और उसे मिक्स कर दें तो सब्ज़ी आपकी उतनी ही टेस्टी बन के रेडी होगी। हरी धनिया पत्ती को बारीक चॉप करके आप इसके ऊपर डालें, इसकी गार्निशिंग करें और इसे सर्व करें। ये रोटी, पराठा, पूड़ी किसी के भी साथ बहुत टेस्टी लगती है। आशा करती हूँ आपको हमारी बनाई हुई ये रेसिपी पसंद आएगी। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आप अपना कमेंट हमें ज़रूर लिख भेजें।